राधे राधे फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बंधुओं, आज मैं आपको रविवार व्रत कथा सुनाऊंगी। प्राचीन काल में एक बुढ़िया रहती थी। वो प्रत्येक रविवार को सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निर्वित होकर घर के आंगन को गाय के गोबर से लीप कर स्वच्छ करती थी। उसके बाद सूर्य भगवान की पूजा करती, फिर भोजन तैयार कर सूर्य देव को भोग लगाकर स्वयं भोजन करती थी। भगवान भास्कर की कृपा से उसे किसी प्रकार की चिंता और कष्ट नहीं था। धीरे धीरे उसका घर धन धान्य से भरता गया। उस बुढ़िया को सुखी देखकर उसकी पड़ोसन उससे जलने लगी। बुढ़िया के पास कोई गाय नहीं थी, अतः घर का आंगन लीपने के लिए वह उसी पड़ोसन के घर से गोबर लाती थी। उसकी पड़ोसन ने ईर्ष्या में आकर अपनी गाय को घर के भीतर बांध लिया, जिस कारण उस बुढ़िया को रविवार को गोबर नहीं मिला। बुढ़िया अपना आंगन नहीं लीप सकी। आंगन न लीपने के कारण उसने ना तो भोजन ही बनाया और ना ही सूर्य देव को भोग लगाया और ना ही स्वयं भोजन किया। सूर्य अस्त होने पर भूखी प्यासी सो गई। इस प्रकार उसने निराहार व्रत किया। रात्रि में सूर्य भगवान ने उसे स्वप्न में दर्शन दिए और उन्होंने भोग ना लगाने का कारण पूछा तो बुढ़िया ने बहुत ही करुण स्वर में पड़ोसन द्वारा घर में गाय बांधने और गोबर ना मिल पाने की बात कही। सूर्य देव ने अपने भक्त की परेशानी का कारण जानकर उसकी परेशानी दूर करते हुए कहा, माता, मैं आपकी भक्ति से प्रसन्न हूँ। मेरा व्रत करने व कथा सुनने से निर्धन को धन और बांझ को स्त्रियों को पुत्र प्राप्ति होती है। इसलिए मैं आपको एक ऐसी गाय देता हूँ जो सभी इच्छाएं पूर्ण करती है। स्वप्न में बुढ़िया को ऐसा वरदान देकर भगवान सूर्य अंतर्ध्यान हो गए। प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व उस बुढ़िया की आंख खुली तो उसने अपने घर के आंगन में एक सुंदर गाय को देखकर वह हैरान रह गई। पड़ोसन ने उस बुढ़िया के आंगन में सुंदर गाय को देखा तो वह उससे और अधिक जलने लगी। जैसे ही गाय ने सोने का गोबर किया, पड़ोसन की आंखें फट गई। उसने पड़ोसन ने उस बुढ़िया के आसपास न पाकर तुरंत उस गोबर को उठाया और अपने घर ले गई तथा अपनी गाय का गोबर वहां रख कर आ गई। बुढ़िया को सोने के गोबर के बारे में पता ही नहीं चला और बुढ़िया पहले की तरह ही भगवान सूर्य देव का व्रत करती रही और कथा सुनती रही।
पड़ोसन की चालाकी देखकर एक दिन सूर्य भगवान ने तेज आंधी चलाई, जिसके कारण बुढ़िया ने गाय को घर के भीतर बांध लिया। सुबह उठकर बुढ़िया ने गाय का गोबर देखा तो उसे बड़ा ही आश्चर्य हुआ। उस दिन के बाद बुढ़िया गाय को घर के अंदर ही बांधने लगी। सोने के गोबर से बुढ़िया कुछ ही दिनों में धनवान हो गई। अब पड़ोसन बुरी तरह से जल भुनकर राख हो गई। जब उसे सोने का गोबर न मिलने का कोई उपाय सूझा तो वह राजा के दरबार में पहुंच गई और राजा को सारी बात बता दी। राजा ने अपने सैनिकों को भेजकर बुढ़िया की गाय लाने का आदेश दे दिया। सैनिक बुढ़िया के घर पहुँचे। उस समय बुढ़िया सूर्य भगवान को भोग लगाकर स्वयं भोजन ग्रहण करने ही वाली थी कि राजा के सैनिकों ने गाय को खोला और उसे अपने साथ महल की ओर ले गए। बुढ़िया ने सैनिकों से गाय ना ले जाने की बहुत प्रार्थना की। वह बहुत रोई चिल्लाई, लेकिन राजा के सैनिक नहीं माने। गाय के चले जाने से बुढ़िया को बहुत दुख हुआ। उस दिन उसने कुछ भी नहीं खाया और सूर्य भगवान से गाय को पुनः प्राप्त करने की प्रार्थना करने लगी। दूसरी ओर राजा गाय को देखकर बहुत खुश हुआ और सैनिकों से बोला, इस सोने का गोबर देने वाली गाय को गौशाला के बजाय मेरे कक्ष में बांधा जाए। सुबह जब राजा उठा तब उसका सारा महल गोबर और बदबू से भरा देखकर राजा घबरा गया। उसने सैनिकों से गंदगी साफ करने को कहा, परंतु गोबर साफ ही नहीं हो रहा था। जितना साफ करते उतना ही फैल जाता। यह देखकर राजा क्रोधित हो गया और उसने पड़ोसन को राजमहल में बुलाकर उसे दंडित किया। उसके बाद राजा ने तुरंत बुढ़िया को महल में बुलवाया और उससे क्षमा प्रार्थना करते हुए सम्मान सहित गाय लौटा दी। तत्पश्चात राजा के महल से सारी गंदगी अपने आप ही दूर हो गई। तब बुढ़िया ने राजा को रविवार व्रत की कथा बतलाई और सूर्य देव ने उसे गाय दी है यह सारी बातें बतलाई। राजा ने सारे नगर में यह घोषणा करा दी कि हर रविवार को सब स्त्री पुरुष सूर्य भगवान का व्रत करें, रविवार का व्रत करें, जिससे मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। जय सूर्य देव भगवान की जय।